नमस्ते दोस्तों, मैं सुमन सर्मा, आप सभी का स्वागत करती हूँ, आपके अपने चानल सुमन एजुकेशन हब में, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि टैली प्रैम में फीचर्स F11 के आपशन को आपको कैसे यूज करना है, क्या-क्या फीचर्स होते हैं इस देखने वाले हैं, तो चीडि वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, देख लेते हैं टैली प्रैम में F11 फीचर्स को आपको कैसे यूज करना है वीडियो स्टार्ट करने से पहले, आगी बढ़ने से पहले एक छोटी से रिक्वेस्ट है मेरी आपसे लोगों से, अगर आप फ जोबी वीडियो में अप्लोड करूँगी उसकी नोटिफिकेशन आपको साथ का साथ मिलती रहेगी और आप मेरी कोई वीडियो को मिस नहीं कर पाएंगे, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, टैली प्रैम को ओपन कर लीजे, अब हम यहां से देखने वाले हैं टैली प्रैम में फीचर्स के ऑप्शन में क्या-क्या है, और कॉन्फिग्रेशन में क्या-क्या है, तो सबसे पहरे टैली प्रैम पे रहते हुए आपको फीचर्स ऑप्शन कैसे मिलेगा, वो देख लेते हैं, तो टैली प्रैम को ओपन करने के बाद आपको यहां पे सबसे उपर company का option show हो रहा है इस option पे आपको click करना है जब आप company के option पे click करेंगे तो यहाँ आपको features का option show होगा इस पे आपको click करना है shortcut keys भी आप press कर सकते हैं यहीं से F11 press करेंगे तो भी features के option पे आ सकते हैं अब यहाँ पे जो company का features से वो open हो चुका है show more features पे and show more options पे आपको दोनों options पे yes करना है सारे features and सारे options आपको यहाँ पे show होंगे यहाँ आप देख सकते हैं आपको category show हो रही है accounting की, inventory की, take session की, online access की, payroll की and others की यहाँ पे six categories आपको show होती है आप अपने work के according इन सारे categories में जो options है उसको enable and disable कर सकते हैं तो one to one हम सारे category को discuss कर लेते हैं so that आप समझ सके कि कैसे आपको इन सारे categories को use करना है आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ options आपको yes में by default tally premise set रहते हैं जो की basic accounting की purpose से set किये होते हैं अगर आप इन सारे options को no करना चाहते हैं, yes करना चाहते हैं तो आप अपने according कर सकते हैं तो सबसे पहले हम accounting वाले option को देख लेते हैं maintain accounts तो इस option को आपको yes करना है तभी आप maintain कर पाएंगे account को next है bill wise entry तो इस option को भी आपको yes कर लेना है अगर आप parties के bill की entry करते हैं bill wise maintain करना चाहते हैं तो yes कर लेज़े next है enable cost center अगर आप cost center wise accounting को maintain करना चाहते हैं तो इस option को yes कर लेज़े enable interest calculation अगर आप अपने parties के bill wise में interest calculation करना चाहते हैं तो इन option को yes कर दीज़े otherwise इसको भी आप no करके skip कर सकते हैं यहाँ पर हमने सबसे पहले जो category है accounting की उसको कर लिया है, अब आते हैं inventory के तरफ, अगर आप manufacturer है और अपने accounting के साथ inventory को भी maintain करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको सबसे पहला option मिलता है, maintain inventory, account के साथ साथ अगर आप inventory भी maintain करना चाहते हैं, तो yes कर लीजिए, next है interagate accounts with inventory, तो अगर आप accounts के साथ साथ inventory को भी maintain करना चाहते हैं, तो इस option को yes कर लीजिए, उसके बाद next है enable multi price level, अगर आप अपने product में multi price level को enable करना चाहते हैं, set करना चाहते हैं, तो इस option को yes कर सकते हैं, अगर नहीं करना चाहते हैं, तो इस option को आप no करके skip कर दीजिए, और आगे नेक्स्ट है इनेबल बैच वाइस अकाउंटिंग तो यहाँ पे अगर आप बैच वाइस अकाउंटिंग को मेंटेन करते हैं कुछ अकाउंट से जिनको हम बैच वाइस करते हैं जैसे कि पार्मा कंपनी होगी, मेडिसेंस होगी, मेडिकल स्टोर होगए, कुछ मॉल्स होते है जो grocery item होते हैं और शोऊ रूम्स होते है बाइक के तो इन सब की accounting हम batch wise करते हैं अगर इस type की accounting को आप maintain करते हैं जहाँ कि batch wise आपको accounting के जरुत पड़ती है तो इस option को आप yes करके batch wise accounting को enable कर सकते हैं और यूज कर सकते हैं जहां पर कि आपको प्रोड़क्ट के एक्सपाइरी एंड मैनुफेक्चरिंग डेट को मेंशन करना होता है उसके लिए हमें बैच्वास अकाउंटिंग को आप्शन को इनेबल करना होता है नेक्स्ट है इनेबल जॉब और प्रोसेसिंग एंग बैच्वास अकाउंटिंग को यहां पर आप मेंटेन कर सकते हैं अब उसके बात देखेंगे आप यहां पर आपको शऑ होगा यूज डिसकाउंट डेट कॉलंग यूज करना चाहते हैं तो इस शॉप्शन को आप प्यस करके अपिएस करके अपने इसकाउंट का यहां पर mention करना चाहते हैं इस option को yes कर सकते हैं आप टेक्स सेशन वाले option को देख सकते हैं इनेबल टेक्स वाले तो यहां पर yes करके सारे GST से रिलेटर आपके सारी information आपको फील करनी होती है जैसे आपका GST नंबर क्या है उसके बार यहां पर आगर रिटर्न फाइल कर रहे हैं मंतली कर रहे हैं तो मंतली कर लिजे आपका registration टाइप क्या है यह सारी information आप यहां पर फील करके इस screen को save कर दीजे तो यहां पर आपको GST से रिलेटर टेक्सें से रिलेटर सारे option enable हो जाएंगे इससे type से TDS अगर आप deduct करते हैं या फिर सामने वाली party आपका TDS deduct करती है तो इसके लिए आप यहां पर इस option को yes करके और TDS से रिलेटर सारी information को आप यहां फिल कर सकते हैं जैसे कि इस पर यहां पर जब yes करेंगे yes प्रेस करके enter प्रेस करेंगे तो आपको यहां पर 10 registration number और सारी information आपको TDS से रिलेटर यहां फिल कर देनी है उसी टैप से अगर आप TCS collect करते हैं तो TCS वाले option पर जाके yes कर दीजिए और सारी information उसमें फिल कर दीजिए उसके बाद next है यहां पर यह तीनो टैक्सेशन वाले option हो गए इसको आप फिल करके और यहां पर save कर दीजिए उसके बाद online access करना चाहते हैं तो इन दोरों option को अगर आप यूज करना चाहते हैं तो yes no अपने according कर सकते हैं next features है payroll का अगर आप अपने employees की salary को pay करते हैं payroll के through तो यहां पर इस option को yes करके and payroll वाले option को use कर सकते हैं others पर क्लिक करके यहां पर इन options को भी use कर सकते हैं तो teleprime में जो features थे वो भीने आपको बता दिया कि क्या-क्या features थे अब चलते हैं move करते हैं configuration की तरब की क्या-क्या configuration आपक change हो जाता है सपोर्ज कीजिए आपको ही entry कर रहे हैं तो वहां पर configuration के options अलग होंगे अगर आप GST की reports पर काम कर रहे हैं तो वहां पर configuration की options जो है वह आपके screen के according change होते रहते हैं तो आप उसके according configuration कर सकते हैं जिसे मैं आपको यहांपर example देह रही हूं हमने voucher open कर लिया है रा को yes no कर सकते हैं जो आपको use करना है उसको yes कर लीजे जिस option को आप use नहीं करना चाहते हैं उस option को आप no करके and this screen को save कर सकते हैं इसी type से यह जो configuration वाली window है वो कहीं भी जब भी आपका screen change होगा जिसे मैंने sales voucher open कर लिया है यहीं से after all press करेंगे तो यहां आप देख सकते हैं configuration वाला जो window है वो change हो जाता है every page पे अलग-अलग pages पे जिसे जहां-जहां आप काम करते हैं उस इस pages पे configuration के options change आते हैं आप इसके according यहां पे setting कर सकते हैं जिस option को यूज करना है yes कर लिजिए जिस option को नहीं करना है no कर दीजिए thank you and keep watching my videos